गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों बेटा पिसला क्लास में जो हम वीडियो बनाये थे वो वीडियो जुड़ा हुआ था बाल गंगा धर तिलक से और बार बार बोलते हैं कि जो बेटा वीडियो देखे होंगे गौर से देखे होंगे उसमें पता चल गया कि बास्ता में जो सर बोलते हैं कि सरा कोष ...... उ पूछा गया है कि नहीं एह आःशास करती हूँए आपको बाल गंगा धर तिलक से जुरएं बाते हैं आपको हम पिछला क्लास मे बताया थे आपको हम और हम उमीद करते हैं कि उनसे जुड़ा हुआ जितना बात पूछा गिया है यह आपको हम बताएं हैं लगभग ऐसे और भी बहुत सारी बाते लें कि मैक्समाम प्रयास किये हैं कि उसमें बता दें और इसे बाल गंगा तिला का तो नाम सिरोंगे और ओही बाल गंगा तिला जिन्हों ने कहा था कि एक नारा दिया था स्वराज मेरा जन्म सिध अधिकार है इस नारा किस ने दिया था तो बाल गंगा धर की लग ने दिया था जानते हैं इसमें को टेंशन नहीं आप लोगों तो चलिए पिछला क्लास को ध्यान में रखते हुए उसी तरह से आपको आज एक चैप्टर प्ढाने जा रहे हैं टॉपिक है जिसका नाम है आकासवानी एवं दुरदर्शन इसका नाम है आकासवानी इसे भी आपको 15-20 कोश गया जिसका नाम है आकासवानी एवं दुरदर्शन समझेगा आकासवानी इवं आपको दुरदर्शन एक क्लियर है इसमें को टेंशन नहीं आकासवानी इवं दुरदर्शन क्या है बताने जारे आपको हैं आप नाम सुनोंगे आउडियो और विडियो का सब सुने होंगे एक क्लियर है आउडियो और विडियो आप जानते होंगे कि आउडियो सुनने से जुड़ी हुई है और विडियो आपको सुनने और देखने दोनों से जुड़ी हुई है यह सबको पता है इसमें को टेंशन नहीं है आप लोगो आउडियो में सिर्फ सुनने वाली बात हो सबसे पहले आपको आउडियो सेवा की सुरुवात की गई और आउडियो सेवा के रूप में रेडियो सेवा अब इसका मतलब समझ या गौर से सबसे पहले भाग में आपको दो चीव बोर रहे हैं एक बोर रहे हैं विडियो आपको हम बोले होंगे तो ध्यान देंगे आउड शुनने और देखने दोनों से ईसे तो भारत सबसे पहले आपको और किस रूप में की गहीrio का नाम सुनंगे आप लो तो सबसे पहले रेडियो का नाम सुनंगे आप लो तो सबसेieurs रेडियो इसको ट्रांजिस्टर भी लोग बोलते हैं तो आप जानते हो कि जब रडियो में सिर्फ हम लोग सुनते हैं ओसा थोटी है कि कोई विडियो है देखते हैं उस सम最 नःए या फिल्डा विडियो में सिर्फ और प्रडान करती है उसर्फ स्यनला सकता कोई भी नियूज को देखा नहीं जा सकता है और बात को समझेंगे हम क्लियर कर देंगे दोनों में अंतर भी अकासवानिय दुर्दाश्र में अंतर भी क्लियर कर देंगे आपको हम तो आपको कहा जाता है कि समसे पहले रेडियो सेवा की जो शुरुवात की गई याने रेडियो का जो ब्रोड कास्टिंग हुआ अब ब्रोड कास्टिंग के मत्तब हुआ प्रसारन अब बहुत चाह के मन में प्रसारन भी समझ में नहीं आता हुआ आपको रेडियो का परसारन जैसे आप सोच लो विट आपको आज जैसे आज कोई भी जैसे नियूज रेडियो पर सुनते हैं तो कहीं से कोई तो उसको बोल रहा होगा या बोल रही होगी आज रेडियो पर जो न्यूज सुनते हैं आप रेडियो पर या ती पर आपको टीवी पर भी तो उसका कहीं से कहीं से तो कोई बोल रहा हुआ तो उसी को हम लोग सुनते हैं तो जहां से बोल रहा है उसे काते हैं कि वहां से परशारन हो रहा है अगर पतना से बोल रहा हो तो कहते हैं कि परसारन केंदर कहा है पतना में है परसारन समझ गये है परसारन को ही अंग्रेजी में ब्रोड कास्टिंग कहा जाता है ब्रोड कास्टिंग तो परसारन केंदर समझ गये जहां से वो परसारन हो रहा है जहां से बोला जा रहा है तो न परत में सबसे पहले रेडियो परसारण सेवा की जो शुरुवात की गई आपको 1927 में कोस्टन पूछा गया पहला कोस्टन जहां भी ऐसा आला कि आज लाइन दे जेते हैं आपको कि जितना लाइन उतना कोस्टन पूछा गया यार रखे लाइन को बिगनेगा अभी पता किज पूछा गया यहां पर परसारण होने लगा हम लोग नीज सुनने लगे सबसे पहले तो यह कोस्टन पूछा गया तो गौ करेंगे एक क्लियर है तो यहां पर आप जैसे आप जानते हों के बड़ा गुदारान जेते हैं तो रेडियो परसारण सेवा एक आपको नाम था सर् होंगे आप एर अंडिया आप जानते होंगे कि इंडिया और लाइंस एक में दो गाहिं और शारण कर्दान करते हैं ऐसे कोई कमपनी उसी तरह से जिस तरह से आप एरोप्रेन जो चलती है किसी कंपनी के तहट उसी तरह से रेडियो पर जो हम लोग न्यू सुनते हैं उस यह रेडियो पर परसारन होता है वह कोई कंपनी कर रही है तो बता दें सबसे पहले इस कंपनी का नाम था रेडियो परसारन सेवा कंपनी रेडियो पर न्यूस सुनवाना लोगों को आप जामतें कोने कोने में अब देश के कोने कोने में आपको ट्रांजिस्टर रहती थी पहले ज़्यादा गों करेंगे न्यूस सुनते थे तो सबसे पहले रेडियो सेवा परदान करने वाली कंपनी का नाम था रेडियो परसारन सेवा क्या नाम था रेडियो परसारन सेवा एक क्लियर कर दिया आपको रेडियो परसारन सेवा रेडियो परसारन सेवा कि शुरुआत कब हुई 1927 मुही कहां हुई तो भारत मुही क्लि पहले आपको रेडियो की सुरुआत कि गई उनैस्ट सबस्ताती से इंगो से निजिद में सबसे पहले चेमें निजी बने पराइबट च्चेतर में रेडियोग परशारन से राके सुरूआत की गई थी एक बैंगलोर की कंपनी के दोबरा तो यह बेढूर के तो यह क specialty में रेडियोग परशारण के काम है सबसे पहले कहा हुआ नहिंगे वी थीवत रूप से सबसे पहले कहाहा हुआ तो भैंगलोर कहें it upon the सबसे पहले प्रिजिए का काम की गई कहां कि बंगलोर में तो आप कहेंगे बंगलोर दुसरा कोचन पुछा गया क्लियर हुए है रेडियो प्रसारान सेवा की सुरुवात का हुई तो 1927 में आपको नीज छेत्र में सबसे पहले इस सेवा की सुरुवात कहां हुई तो 1927 में बैंगलोर में कहां ही बैंगलोर में क्लियर यह क्लियर है इसमें कोई टिंसन नहीं आगे चलेंगे आपको हम बता जो कंपनी रेडियो सेवा परदान कर रही है सबसे पहले कंपनी का नाम क्या था रेडियो परशारंग सेवा कंपनी का नाम ता सेवा दादेंगे लेकिन कहा था कि 1936 में 1936 में इस कंपनी का नाम या रेडियो परशारंग सेवा का नाम आपको कर दिया गया All India Radio क्या कर दिया ग 1936 सिसी में आपको रेडियो परसारन सेवा का नाम बदल कर कर दिया गया All India Radio All India Radio All India Radio कर दिया गया इसको AIR भी लोग बोलते हैं All India Radio 1936 सिसी में इसका नाम बदल कर करके किसका नाम? रेडियो परसारन सेवा जो कमपनी थी एक कमपनी का काम क्या था? आपको रेडियो का परशारन करवाना रेडियो का जब परशारन होता था तो लोग देश के कोने कोने में सुनते थे तो इस कंपनी का नाम 936 इसवी में All India Radio कर दिया गया जिसको सोट में AIR भी बोलते हैं गोकर इसका फुल फॉर्म होता All India Radio AIR तो कोस्टन पुछा गया बेटा आपका जादेंगे तिस्रा कोस्टन कि All India Radio की अस्थापना कब हुई तो 936 में कब हुई या यह भी कोस्टन पूछ सकता है कि रेडियो परशारन सेवा का नाम बदल कर आपको All India Radio कब किया गया तो 936 में किया गया क्लियर तो एक कोस्टन पुछा गया ध्यान रखेंगे All India Radio क्लियर तो दिमाम रखेंगे चार कोस्टन हो गया आगे चलेंगे आपको कहा जाता है कि आपको हम बता दें All India Radio अब देखिए पहले कंपनी का नाम था रेडियो परशारन सेवा कौन कंपनी जो रेडियो परशारन कब कर दिया गया 36 में कहा जाता है बटा की 1800 कहा जाता है कि यहां पर उनेशो संतावन इस भी में आपको मता दें उनेशो संतावन इसी में All India Radio का नाम बदल कर कर दिया गया अकासवानी क्या कर दिया गया अकासवानी ऐसे सुनते होंगा कि आकासवानी से नहीं सुरू रहे हैं आकासवानी जया देंगे आकासवानी तो यहां पेटा एक क्लियर हो गया कि All India Radio का नाम भी चेंज हो गया हो गया अकासवानी तो कोशन पूछा गया कि आपको एक कोशन ते भी पूछा गया कि अकासवानी के स्थापना कव हुई तो उनैसो संतावर में हुई अगर कोशन कहे कि All India Radio का नाम बदल कर अकासवानी कव किया गया तो आप कहेंगे उनैसो संतावर में किया गया question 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 हो यहां कशभानी हो इस कंपनी फिर्टी जो रेडियो पर्षारण का काम करती थी आप रेडियो परodor Pixanoil कमितलब स्सक्ड़ लोगांगे जो यह संसरा फा पर स मुनाना सेव में लेगेत सुनाना आपको समचाल सुनाना जो विए या नाटक सुनाना कुछ भी तरह से तो यह जो परसारन होती थी उभासा थी हिंदी किस भासा में हिंदी सबसे पर हिंदी में ही परसारन होता था सब हिंदी में हुग आता सदाइस में चातिस में लेकिन आप देखते होंगे कभी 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 आपको बहुतीन से देखते हो रहें में कि रेडियो पर संस्क्ूित में भी नीयू सुना जाता है इसाज़ो है और जीतने उतना तो पर जितना भी जो चीछ सुना जाता था जो शेवा परदान करते थी वो सरहीं फींधी भाषा में कौन भाषा में हिंधी लेकिन आपको मता दें कहा जाता है लेकिन आपको सितंबर सबसे पहले रेडियो पर संस्कीत में आपको संकीत में निज देने लगा यानि संकीत में सबसे पहले जो निज यानि समाचार जो सुनाया गया किस पर रेडियो पर दंदेंगे इसमें रेडियो का सेवा कुन परदान करते थी अकास बानी आपको 1974 में आपको सबसे पहले संस्कीत में आपको समाचार की शुरुवात की गई इसका मत्ता हुआ कि रेडियों पर संस्कीत में जो समाचार देने लगा जो नियूज देने लगा वो कब से सेप्टमबर 1974 सेप्टमबर 1974 से कोशन बटा पूछा गया, सिप्टमबर उन्यसस चौहट्र से, किलियर, तो ये भी कोशन पूछा गया, कि आपको, हाँ ध्यान देंगे, एक कोशन ये भी पूछा आता है, इस समय रडियो परसना निसला का नाम किया रहता है, अकासवानी, अरे उन्हास चहुक्वानी पर कोच्षन पोच्षन पुच्षन पूच्षा गया कि संस्कित में समाचार को news कहते हैं आप लो धाजियेंगे आकास बानी के तहथ रेडियो सिवह पर्दान की जाती थी अकासबानी पर सबसे पहले रेडियो परसारण सेवा के सुरुआ इन्हें सरे आपको अकासबानी पर सबसे पहले संस्क्रीत में आपको न्यूज कम से सुरू किया गया तो अंसर होगा 1974 से 1974 से क्लियर यह भी कोशन पूछा गया यह दिमाम रखेंगे अभी तक सिर्फ बेटा आउडियो है अभी वीडियो नहीं आया अब देखें आउडियो वीडियो अलग कब हुआ आपको मता रहे हैं आपको यानि टीवी जो आया जब टीवी जिसको टेलिवीजन कहते हैं टेलिवीजन को ही हिंदी में बोलते हैं बेटा दूर दरसन तिवी जो बोलते हैं, उसे को फुल फां हुआ टेलिवीजन, तिवी का और इसको हिंदे में बोलते हैं Durdarsan, क्या बोलते हैं? Durdarsan, clear? तो एट टिवी कभ से आया? जब टिवी आ जागा, जानेंगे तो निसी था कि आउडियो वीडियो दोनों कि टिवी पर आप सुनते भी हैं देखते भी हैं देखने का दोनों का मतलब है वीडियो तो बता दे मिटा आप पहले यहां तक अकासवानी है लेकिन ऐसे कहा जाता है हलाकि इसके पहले ही 1965 इसवी में गौर से सुरियेगा 1965 इसवी में आकासवानी से दुरदर्शन को अलग किया गया इसका मतलब समझ रहोंगे आप लो 1965 इसवी में कोशन पूछा गया 1965 इसवी में आपको पहले अकासवानी था अकासवानी से दुरदर्शन को अलग किया गया यानि टीवी आ गया आप 1965 में तो कोशन पूछा गया बटापका कि अकासवानी से दुरदर्शन को अलग कल किया गया तो आप कहेंगे 1965 में बिधी व्यतरूप से अलग हो गया तो यह भी कोशन पूछा गया कि अकासवानी से दुरदर्शन को अलग कव की गई तो इसका जवाब होगा 1965 में 1965 किलियर ए 1965 में होई इसमें कोटेंसन नहीं है चलिए कोशन पूछा गया तो इसका मतलब समझे सब्लों मनें रेडियो से टीवी अलग होगे इसके पहले टीवी नहीं था 1965 से पहले हलाकि दुरदर्शन के बारे में एक बिधिवत रूप से शुरुआत हुए और कहा जाता है कि दुरदर्शन को अलग करने के लिए सबसे पहले परियोग किया गया था 1969 में ही लेकिन सफल नहीं हो पाया था यानि अकसवानी से दुरदर्शन को अलग करने के लिए आपको परियोग की गई थी परियोग की गई थी 1969 में ही लेकिन यह सफल नहीं हो पाया था सफल कब हुआ यह सफल हुआ 1965 में यानि बढ़ा एक बात को समझेगा यहाँ पर परियोग किया गया कि अकसवानी से दुरदर्शन को अलग कर दें लेकिन यह सफल नहीं हो पाया अलग नहीं हो पाया अकासवानी से दुरदर्शन जो अलग हुई वो 1965 में तो एक कोशन एक और बन गया आपर कि भारत में आपको दुरदर्शन के लिए यह दुरदर्शन को अलग करने के लिए किस से अलग अकासवानी से अलग कर करने के लिए आपको परियोग कब किया गया सबसे पहले तो उसका जवाब होगा 1969 एभी कोशन पूछा गया तो भारत में दुरदर्शन का परियोग आत्मक दा देंगे यह परियोग कब किया गया अला करने के लिए तुन एभी कोशन पूछा गया तो आपको एक लियर हो गया उसके बाद बता दें आप देखते होंगे कि दुरदर्शन पर यह टीवी पर आइड आता है जिसको परचार कहते हैं हम लोग जानते होंगे तो अब देखे आप सुने होंगे कि जो टीवी पर परचार देता है तो आप होंगे कि सब पता कि TV पर परचार करवाने के लिए को हमसे पैसा लेगा यान्य उसको फैदा है तो ग brag करेंगे कोसन यहाँ बन रहा आपको कि दुरदर्शन पर सबसे पहले बानिजिक सेवा दुरदर्शन पर सबसे पहले बानिजिक सेवा बानिजिक यानि कमर्सियल सर्विस यानि बहुत बता देंगे क्या होता है जो भात में सबसे पहले दुरदर्शन पर बानिजिक सेवा की सुरुवा जो की गई 1986 इसका मतलब और समाझ लीजी आप लो बानिज मतलब ब्यापार में इंकम होता है जानते होगे तो यह पता टीवी पर आद आने लगा तो निशित है की इंकम होता होगा तो आप दे भी जान जाएं कि टीवी पर आड आना इंट टीवी पर से शुरू हुआ तो कहेंगे अठाव शुरू हो गया तो व्यापार भी होने लगा यानि व्यापार में इंकम भी होने लगा जो एड आपको पर परसारण कर रहा हो जो कंपनी या जो चैनल उस चैनल को पर बानिजर्जीक सेवा कि सुरूवार कब हुई तो आपका जवाब और चैनल नगल उसकी दुर्दर्शन पर भी नियूज का परसारन होता है तो कहा जाता है कि दुर्दर्शन पर आपको जानते होंगे दुर्दर्शन पर आपको सबसे पहली समाचार बाचिका दुर्दर्शन पर सबसे पहली समाचार बाचिका का नाम है प्रतीमा पूरी क्या नाम है प्रतीमा पू वोस्ति में पोर्त स्माचार को सुनाने वाली बाचनामने बोलना ??? को सबसे पहलेस को बनाव प्रतीमापूरी क्या नाम था प्रतीमापूरी कोछण पूछा गया कोछन प्रतीमा पूरी क्या जवाब होगा प्रतीमा पूरी दुरदर्शन पर सबसे पहली समाचार बाच का कौन थी तो इसका जवाब कौन होगा प्रतीमा पूरी प्रतीमा पूरी क्लियर कोशन पुछा गया प्रतीमा पूरी एक्लियर है इसमें को टेंशन नहीं है दुसरी बात ज देखें इसमें आप देखते होंगे कि दुर्धर्षंपर हिंदी में समचार के शुरूरत जो 65 momento पुछा गया दुरदर्शन पर हिंदी में समचार किसे देने लगा वो कव से 1965 से एक चीर बता दें विटा आपको हम आपको कहा जाता है कि आपको दुरदर्शन काम तब करता है कोई टावर पकड़ता है इसको कोई टावर से जुड़ा होता है तो कहा जाता कि दुर्जरशन से जुड़ी भारत में सबसे उची टीवी टावर का नाम सुनोंगे वही टावर से इसको पावर मिलता है पावर मिलता है तो काम करती है जैसे मोबाइल भी आपको टावर से कोई काम करता है जानते होंगे आपको तो जानते होंगे कि कहा जाता क कि भारत में सबसे June चार यह है नई दिली में है और नई दिली में भी पितंपूरा पितंपूरा नहीं पितंपूरा कोस्टों कुछा गिया कि भारत में सबसे June क्वेशन बेटा हुँ एक सब्सक्राओं कुछें परकाव कि यह कुछा गया और आपको कलियर कर दें एक क्वेस्तन बेटा चूट किया था हुंसको बोल दें श्रा बैक में जा रहे हैं आपद आपको पता कि 1936 में रेडियो परसारन से वह का नाम और बंख गया और लुघ में और क𝘯श और किसमें रेडियो का जो परसारनग्र फार वह था खाएते प्यश्व wonder से रेडियोू का परशारण होता था कि देश के अजादी के समय कोशन पूछρέगा कि देश के अजादी के समय All-India रेडियों के कितने परशारण के अंदर थे इसका अमक्तब All-India Radio जो कम्पनी थी कितने जगहों से आपको रेडियों का प्रशारण करवाती थी तिसका जवाब होगा 6 एक कोशन पूछा गया कि देश के अजादी के समय आपको भारत में अल इंडिया रेडियों के कुल कितने केंद्र थे तिसका जवाब होगा 6 एक कोशन भी पूछा गया कि 1936 से पहले 1936 में आल इंडिया रेडियो के स्थापन होई तो 1936 से पहले भी एक परसारण केंद्र था रेडियो परसारण केंद्र मैसूर उसका नाम आल इंडिया रेडियो ऐसी दे दिया गया था विधिवात रूप्स नहीं मान लिया गया था ऐसे तो आल इंडिया रेडियो के स्थाप तो इसका अंसर होगा मैसूर मैसूर करनाटक में है जानते होंगे यह भी कुछा गया बात को समझो विटा थो आशा अरे आल इंडिया रेडियो के स्थापना तो उन्हें 236 मुई लेकिन विधीबत रूप से लेकिन 36 से पहले भी एक रेडियो परसारन केंद्र था मैसूर जो की करनाटक में है उसको आल इंडिया रेडियो लोग कहते थे लेकि विधीबत रूप से नहीं पुकारू नाम दादेंगे तो यह भी कोशन पूछेगा कि आल इंडिया र ऐंडियो रखा गया था तो जाब होगा आपको मैसूर कोण होगा मैसूर मैसूर कहां है तो करनाटक में है कहां हे वह तबसे पहले ती आया था तो बलैक एंड वाइट थी ब्लैक एंड वाइट लेकिन आज तो रंगीन टीवी है आप सबको पता है तो आज रंगीन कार्जक्रम देखते हैं हम लोग अज सुनते भी है तो एक कोशन ने भी पुछता है कि टीवी पर जब सबसे पहले टीवी बना था या टीवी का परसान हुआ रहा था तो ब्लैक एं 1912 से मनें टीवी पर रंगीन कार्जक्रम जो देखते हैं या रंगीन टीवी जो आया कब से 1912 कोशन पूछा गया ए उन्हाइस सो ब्लैक वन नाइन एट टू वन नाइन एट टू ए ध्यान देंगे एक कोश्चन पूछा गया आख पध्यान देंगे कि दुरदर्शन पर रंगीन कार्जक्रम की सुरुआत कभ हुई रंगीन कार्जक्रम समग है गंदे कलर टीवी कब से आया तो 1912 अरे कलर टीवी आया ता मकार्जक्रम की शुरूआत होई 1932 एभी कोशन पूछा गया विट्धाप का रंगीन टीवी पर डुर्धाशन पर रंगीन कार्ट करम की शुरुआत कभी तो 1934 कहेंगे एक पुसन वर यहां बनता है कि रंगीन टेलिविजन में किन किन रंगों का परयोग होता है तो इसका जवाब होगा प्राथमिक रंग प्राथमिक रंग में आता है लाल हरा निला लाल हरा निला लाल हरा तथा निला तो बहु करेंगे तो कोशन यह पूछेगा को सन पूछा गया भी विटा एक कोशन पूछा गया कि रंगीन टेलिविजन में आपको किन किन रंगों का परयोग किया जाता है तो हम लोग कहेंगे लाल हरा निला क्योंकि तीनों को मिला करके बन जाता है सात रंग तीनों को मिला करके कितना रंग बन जाता है सात रंग तीनों को सामोही कुरूप से तीनों को मिला करके इसको प्रात्मिक रंग भी कहा जाता है यानि प्राइमरी कलर इसको बिटा आपको कलर भी कहा जाता है अंग्रेजी में इसी को हिंदी में करते हैं प्रात्मिक रंग अब प्रात्मिक रंग किसको कहते हैं एहू गौर से सुन जेगा कि वैसे तीन रंग वैसे तीन रंग जान देंगे जिन को मिलाने पर आपको साथ रंग बन जा है कितना रंग बन जा है साथ रंग वैसे तीन रंग कों ही प्राथमिक रंग कहा जाता है तो तीन रंग कौन-कौन है लाल हरा नियला प्राथमिक रंग के continuation होगया तो एसे तीन रंग जिन को मिलाने पर सात रंग बन जाए उन तीन रंगों को समोहिक रूप से प्राथमिक रंग कहा जाता है जिसको अंग्रेजी में प्रैमरी कलर भी कहेंगे तो यसान एंग गया वेता आपका की राइन टेलीविजन में कौन-कोन से रंगों का प्रयुग होता है तो आपका जवाब होगा कि आपको लाल हरा नीला अगर लालहरा नीला नरहें फ्राथमिक रंग रहे तो भी आपका पूछा गया आप जानते होंगे कि दुरदरशन पर आपको पता है कि दुरदरशन पर आपको देखते होंगे की दैनिक कार्जक्रम के अनुसार आपको दैनिक कार्जक्रम का अनुसार कोई प्रोडाम को दिखा जाता है अब दैनिक कार्जक्रम क्या हुआ सुन लिजिए अब जाने के पहले तो यह बता दें एक कोशन पूछा गया कि दुरदरशन पर दैनिक कार्जक्रम दैनिक का मतब दीन से है दूरदर्शन पर दैनिक कार्जक्रम की शुरुवात कब हुई दूरदर्शन पर दैनिक कार्जक्रम की शुरुवात उन्हेसो बहत्तर से हुई कुछन पूछा गया दूरदर्शन पर दैनिक कार्जक्रम की शुरुवात कब हुई तो 172 इसका मतलब क्या हुआ दैनिक मने एक दिन का काल्टरम बिटा आप सुने होंगे आप पेपर पाता है ते पेपर में रहता है कि 7 वैसे 8 वजे फलाना चैनल पर चित्रहार देगा कोई चैनल ले लो दाजेंगे जैसे कोई चैनल ले लेते हम लो डीडी भारती हम डीडी उसकी चैनल के नाम है DD-01 कुष saat नहीं कोई फोटरीन दिया राता है कि इस पर आपको फुर्छोय से 7 क्या देगा 7 8 दिग आफ 9 क्या देगा 9 से 10 क्या देगा справ которого कुरू दीन भर का कार्दम रहाता है इसे को बोलते हैं दैनी कार्दम बने एक दीन में आपको कौन टाइम में क्या देगा कौन सा पुड़ाम देगा जैसे साथ से आठ मल्यकी रहे घुले विश्रेगी इत साथ से आठ, आठ से नो रहेगा कि न्यूज देगा, नौ से दस रहेगा दिल वाले दुर्णिया ले जाएंगे कोई फिल्म का राम, नौ से दस नहीं वलकि नौ से साहिगारा कर दो, क्योंकि धाय घंटा चलता है फ्रेज, दाने के साहिगारा, इस तरह से दिन भर का प्रोड जो हुई, 1932 से, दैनी कालकिम का मतला समथा है, एए, 19712 से कोईशन पूछा गया, यह रखेगा, आपको हम बता दें, एक किलियर है, एक सियार बता दें, दूरदर्शन का आदर्स वाक, दूरदर्शन का एटिवी का, दूरदर्शन का आदर्स वाक है, सक्तियम सिवं सुन्दरम कोशन कुछा गया देंगे दुर्दर्शन का अदर्स वाक है दुर्दर्शन का अदर्स वाक है सत्यम सिवं सुन्दरम बड़े भी कोशन कुछा गया दुर्दर्शन का टीवी का अदर्स वाक आप देखते होंगे टीवी जैसी खोलेगा सुवा सुवा तो सत्यम सि ऐंडर संद्रमस यह दूरदर्शन का अदर्श पाकशनी क हो गया दुरदर्शन का अधर्श वाख हो गया सत्यम सिवन सुन्द्रम ये बटा दुरदर्शन का हुआ लेकिन रेडियो का रेडियो का अकासवानी भी कहेंगे यहाँ पर क्योंकि अकासवानी के तहट रेडियो बस्ती है अकासवानी का रेडियो का या अकासवानी का दर्सवाख है बहुजन हिताए बहुजन हिताए बहुजन सुखाए घान देंगे तो दोनों यारा के भी कोशन पूछा गया बटाब का बहुजन हिताए बहुजन सुखाए बहुजन हिताए बहोजन सुखा है ते भी कोशन पुछा गया देखे कितना कोशन पुछा गया बटा आपका एक दो तीन चार पांट चाव साथ आठ नाओ दस 11 13 14 15 16 17 18 19 22 22 बाइस कोस्टन आपका इससे पुछा गया जितना देरे हम बोले और उमीद करते हैं कि गवर से बटा सुना होगा जो निश्चित है कि बाइसों कोस्टन आपके पास होगा यह आपको हम रिपीट कर देते हैं इसको सुन लिजी अत्वा साथ प्रेम से सुनिएगा भारत में र रेडियो परसरन सेवा का नाम बदलकर के ऐल इंडिया रेडियो कब किया गया उनेशों'sाथ थीस जवब होगा उनेशों सन्तावन कोशन्फा होगा कि देश के अजादी के समय ऑल इंडिया रेडियों के इजे में केंद्र थे तो हम कहेंगे च्छ यह भी बताया थे कि जब All India Radio के स्थापना नहीं हुई थी उसके पहले ही किस रेडियो परसारण केंद्र का नाम All India Radio रख दिया गया था तो जवाब होगा मैसूर मैसूर कहा है तो करनाटक में एक बटा यह भी बताया थे हम कि आपको दुर्दर्शन का अधर्स बाग क्या है दुर्दर्शन का अधर्स बाग क्या है तो बहुजन हिताय बहुजन सुखाय यह भी बताया थे कि आकासवानी से दुर्दर्शन को अलग कब किया गया तो बताया थे उनैसो पैसट उनैसो पैसट उनैसो पैसट यह भी बोले थे बिटा आपको कि भात में दुर्दर्शन का दुर्दर्शन को लाने के लिए सबसे पहले बनिजीख सेवा के चीसका जबाब होगा 1986 दनेऊंगे यह भी दोले कि दुर्धार्शन पर सबसे पहली और समचार बाच्का के रूप में समचार कहने वाली सबसे पहले कौन बनी तो प्रतिमा पूरी कौन पूरी प्रतिमा पूरी भात में सबसे उचा टिवी टावर कहां है, तो नई दिल्ली में, तो पितमपूरा, पितमपूरा नहीं, पितमपूरा, पितमपूरा, यही बोले थे, कि दुरدहरसन पर रंगीन कार्काम के शुरुवात का वहीं, तो जवाब अभी बोले थे, 1912, रगिन के लिविजन में किन रंगों का प्रयोग किया जाता है तो जवाब होगा लाल हरा निला लाल हरा निला को कौन रंग कहा जाता है तो प्रात्मिक रंग प्रात्मिक रंग किसको कहते हैं तिसका जवाब होगा वैसे तीन रंग जिनको मिलाने से साथ रंग बन जाए उसक पूछा गया और हम तो हमको तो एसा लगता हुआ कि बास्ता में जो पढ़ने वाले हैं उनको लाजवाब लगा हुआ ठीक है तो हम इहें पर आपको आजवाब करते हैं क्लास को जय हिन जय भारत